दोस्तो टेक दुनिया के लेटेस्ट एपसोड में आपका स्वागत इस वीडियो में आपसे बात करता हूँ टेक्नाजिय वलके कुछ लेटेस्ट और कुछ इंट्रेस्टिंग अपडेट्स के बारे में तो अगर आप भी टेक्नाजिय वलके पलपल के खबरों से रहना चाहत अपडेट तो आप इस वीडियो कोन तक जरूर देखे क्योंकि मैं लाता हूँ आपके लिए सारे इंफरमेशन बिलकुल ही डिटेल में है तो नमस्कार दोस्तों मिरा नाम है स्नेहल आप देख रहे हैं टेक्निकल जंक्सन तो चलिए टेक दुनिया में दोस्तों आज के लिए स्टार्ट करते हैं बहुत इंट्रेस्टिंग अपडेट से जो की है दुनिया के सबसे बड़े मोबाइल एक्सप्रियेंस से लिटेड आप सभी को याद होगा कुछे दिन पहले सैमसंग ने दुनिया का सबसे बड़ा मोबाइल फैक्टरी सेटप कि उनिया का सबसे बड़ा मोबाइल एक्सप्रियें devices को use करोगे तो आप बहुत ही अच्छे से और practically इन technologies के बारे में समझ सकते हो अगर आप artificial intelligence या फिर internet of things के बारे में detail में जानना चाते हो तो उसके लिए मैंने पहले से वीडियो बनाई भी है मैं description में नीचे link डाल दूँगा आप वहाँ से इन दोनों topics पर वीडियो देख सकते हो और इन दोनों टेकलोजी इसको बहुत ही अच्छे से समझ भी सकते हो दोस्तों ये mobile experience center Samsung के products के लिए होने वाला है दुनिया का सबसे बरा display क्योंकि इस mobile experience center में आपको जितने भी Samsung products हैं फिर चाहे वो Samsung का कोई भी latest launched smartphone हो या फिर कोई wearable devices हो मतलब कि वैसे devices जिसको आप पहन सकते हो जैसे कि smart watch है या फिर quad LED TVs हो या फिर smart TVs हो और जो भी products है Samsung brand की वो सारे आपको इस mobile experience center में देखने को मिलेंगे दोस्तों बढ़ते हैं अगले update की और अगला update है Realme 2 Pro से related इंडियन smart phone market के अंदर पिछले साल Realme 1 और इस साल Realme 2 एक बहुत ही बड़ा success था और इसी success को बुनाने के लिए Realme ने Realme 2 का नया successor Realme 2 Pro Announce किया है और इसकी launching होने वाली है 26 September को दोस्तों को वैसे तो Realme ने इसकी launch date के अलावा और भी कोई specifications के बारे में नहीं बताई है जो कि आपको Realme 2 Pro में देखने को मिलेगा लेकिन उमीद ये किया जा रहा है कि Realme 2 में ही कुछ अच्छे updates करके उसको Realme 2 Pro नाम से launch किया जाएगा वैसे Realme 2 Pro की जो pricing होने वाली है वो 15,000 के range की होने वाली है मतलब जो Realme 1 और Realme 2 आपको 10,000 से नीचे के price range में अच्छे specifications देता था वैसे price range में आपको Realme 2 Pro देखने को नहीं मिलेगा आप कितना interested हो इस phone के बारे में या फिर आप कितने वरे fan हो Realme brand के आप मुझे बताना जबर नीचे comments में है दोस्तों बात करते है Apple के iPhone की आप सभी को पता होगा कि 12 September को iPhone के 3 नए variants लाँच किया गया थे जिसमें कि पहला था iPhone XS, दूसरा था XS Max और तीसरा था XR और इन तीनों नए variants के बारे में आज की update नहीं है आज की update है iPhone के कुछ पुराने variants के बारे में अब नहीं मिलेंगे दोस्तों iPhone SE 6S और 6S Plus का discontinue होना एक normal बात है क्योंकि ये पुराने variants थे और हर साल ऐसा किया भी जाता है लेकिन iPhone X का discontinue होना एक बड़ी news है क्योंकि iPhone X को पिछले ही साल लाँच किया था Apple ने और इसके पीछे जो reasons बताए गया है वो ये हैं कि अभी जो भी नए variants फिर चाहे वो XS हो XS Max हो या फिर XR हो ये तीनों जो variants launch हुए है इनकी जो displays है या फिर जो इनका overall design है वो iPhone X के comparison में बिलकुल identical है हाँ इनके chips में कुछ changes है आपको Bionic A12 chip देखने को मिलता है जो की 7nm chip है उसके साथ-साथ आपको बहुत सारे updates देखने को मिलता है लेकिन जो overall design है वो iPhone X पर ही बेश्थ था और यही reason है कि iPhone X को Apple ने discontinue किया है दोस्तों अब अगर Indian market की बात करें तो Indian market में अभी के लिए सिर्फ iPhone SE है जो की discontinue किये गया है मतलब आपको 6S 6S Plus और iPhone X अभी के लिए आपको Indian market में available है इनकी price में कुछ changes की गई है iPhone X के price में जो की 32GB, 64GB और 256GB variant है इन तीनों की price में 2000-5000 रुपे की cut की गई है और जो आपको सबसे सस्ता iPhone अभी इंडिया में मिलता है वो है Apple का 6S जो की है 39,990 रुपे का दोस्तों अगले update है OnePlus 6T से related पिछले के उस दुनों में बहुत सारे specifications लीक हुए OnePlus 6T के और जो अभी latest leaks है वो है इसके triple camera setup के बारे में जो अभी तक leak आए है उनके हिसाब से आपको OnePlus 6T में display मिलेगा वो है 6.4 inch का Super AMOLED display और यह run करेगा Android 9.05 पे इसमें आपको notch support भी मिलने वाला है और इस notch की खास बात यह है कि यह conventional बड़ा notch नहीं होगा इसमें आपको बिल्कुल ही एक water के drop इतना छोटा notch मिलने वाला है दोस्तों इस phone में आपको मिलता है Snapdragon का 845 processor जो की एक flexive grade processor है इसके साथ आपको जो variant मिलेंगे वो तीन variant पे OnePlus 60 अबिलेबल होगा पहला है 6GB, 64GB variant दूसरा है 8GB 128GB variant और जो तीसरा variant है वो है 8GB और 256GB variant दोस्तों अगर इसके camera setups के अब बात करें तो जो latest leaks आई हैं उसके हिसाब से OnePlus 60 में आपको triple rear camera setup देखने को मिलेगा मतलब आपको दो camera नहीं पीछे में तीन camera देखने को मिलेगे और सामने की और selfie के लिए इसमें आपको 25MP का camera मिलेगा दोस्तों OnePlus 60 के पारे में आप कितना interested हो आप कितना सोचते हो इस phone में क्या-क्या होना चाहिए या पर जो भी leaks अभी तक आई है उनसे आप कितने excited हो आप मुझे बताना जो नीचे comment में है दोस्तों आज के लिए जो last update है वो एक बहुत ही interesting update है और ये निकल के आती Amazon के तरफ से Amazon ने 2018 के Christmas के लिए एक बहुत ही अनूखी तयारी की है क्योंकि आपको इस बार Amazon real और full-sized Christmas tree deliver करने वाला है मतलब 7 feet, 8 feet तक के packets आपके घर पे आने वाले हैं और उसमें real Christmas tree होंगे दोस्तों Amazon का कहना ये है कि पिछले साल लोगों ने छोटे scale पे और छोटे-छोटे Christmas trees logo तक पहुचाए थे, उनको deliver किये थे और उसमें जो उनको customer experience और जो customer support मिला था उसको देखते हुए इस साल full-sized और real Christmas trees Amazon deliver आपको करने वाला है दोस्तों आप सोचके देखो कि Christmas के time पे आप जहां भी जाते हो आप कहीं भी जाते हो आपको वहाँ पे artificial Christmas trees देखने को मिलते हैं और अगर ऐसे में उन artificial trees के जगह पे real trees हो तो कितना मज़ा आने वाला है दोस्तों ये थे आज के लिए कुछ technology updates जो कि आप सभी को जानने चाहिए तो फ्लाल इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो फ्लीज लाइक करें वीडियो पिर में चैनल इलेटेड अगर आपके मन में कोई बी डाउट हो सवाल हो, सुजा हो या कुछ भी हो तो नीचे कमेंट करना ना भूले और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्लीज सब्सक्राइब करें मैं आपके लिए रोजाना लेके आता रहता हूँ